एलो जेहिन नमस्ते वेलकम 64 दिनों के धूम दड़ाके के बाद आज फाइनली फाइनल मुकाबला है और इंडिया को मिलने वाला है 2022 का लीग चैंपियन इस वीडियो में हम बात करने वाले हमारे फाइनल में पहुंचने वाली दोनों टीमों की कमजोर कड़ी यानि कौन हो सकता है गुजरात या फिर राजस्थान के मैच का विलन जी हां सबसे पहले गुजरात की बात कर ले दे मेजबान गुजरात क्या बढ़िया बात पहला सीजन पहला फाइनल और वो भी होम कंडिशन गुजरात की टीम लीग क्रिकेट के इस सीजन के टाइटल के बहुत पास खड़ी है पर टीम में एक कमजोर कड़ी है यश दयाल 46 के बाद उतनी ही डंदे बैठेंगे जितना इंची मोधी जी का सीना है मतलब 56, 56 आगे बढ़ते हैं दूसरी तरफ राजसान रोयल्स के पास भी एक कमजोर खड़ी है जिसका नाम है रियान पराग रियान परागी सीजन में 16 के एवरेज से रन बनाए हैं जो कि एक एवरेज एवरेज है मगर इस वक्त राजसान के सामने है वो टीम जिसने इस सीजन ना सिर्फ पावर प्ले में सबसे आदा विकेट्स दिये हैं बलकि डेथ ओवर्स में भी बेस्ट बॉलिंग अटैक है तो अगर गुजरात इन फॉर्म बटलर को आउट कर भी न पाये तो कम से कम दूसरे छोर से विकेट गिरानी की उनकी कोशिश लगातार जारी रहेगी और अगर राजसान का टॉप ओडर धराशाई हुआ तो रियान परागी होंगे रॉयल्स की बैटिंग लाइन अप के आखरी स्पेशलिस्ट बले बास राजसान के कोच कुमार संगकारा ने कई बार पराग को स्पेशल टैलेंट कहा है क्या पता कहीं not so good in form चल रहे पराग को स्पेशल टैलेंट दिखाने का मौका फाइनली फाइनल में ही मिल जाए तो कौन बनेगा इस सीजन का चैंपियन ये तो मैच के बाद पता चलेगा वैसे जाते जाते आपको एक मैच का सिचुएशन दे कर जाओंगा पर्ज करिए मैच की आखरी छे गेंदों पर राजसान को चाहिए 15 रण रियान पराक स्ट्राइक पर है और गेंद यश दयाल के पास है क्या लगता है क्या होगा कॉमेंट सेक्शन में अपना एक्सपर ओपीनिन जरूर लिखना और यह बताना की वीडियो आप देख कहां से रहो बागे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हेलो अब तक नहीं किया है क्या तो करना तेंक्यू पर वाचिंग मिलते हैं मैच के बाद कल एक कड़क वीडियो के साथ यहीं पर जहिंद बाइबाई